अगे सर बादार की चाल इस समय कैसे दिख रही है क्या फरक है और कुछ उम्मीदें हैं क्या बजट से सर जी मैं एक मिनिट पहली आपसे जॉइन हुआ था और मैं आपकी कुछ बात सुन रहा था यह बजट में इतना कुछ खास होने वाला है ने सरी एक सिंपल सी चीज जो मेरे समझ में आती है यहां पर कि यह बजट मोर और लेस फिनांशियल मोर पॉलिटिकल यह 2024 को धान में रखते हुए बजट पेश किया जाएगा और जिस तरीके के इंडिकेशन्स अपने ओंडरेबल फिनांस मिनिस्टर दिखा रहे हैं भी कि मैं भी एक मिडल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मैं समझती हूँ कि यह पेन क्या होता है यह इसा भी सारी चीज़े तो यह कहीं न कहीं तो थोड़ा सा पॉलिटिकल ही देखेंगे इन 2024 इलेक्शन साथ डियो एन इंडिया सो बजट को तो अच्छा देना ही देना है सर इनको इनके साथ इनके पास में कोई चारा नहीं है दूजर तो लेकिन बजट से फिर आप यह उमिद कर रहा है कि बाजार के अंदर में वह फेक्टरिंड हो चुके है वह फेक्टर अब तो तेजी आना अभी शुरू ही है सर हम लोग इसको फेक्टरिंड करके दोड़ी चल रहे है अभी अच्छा महीं करा है अभी तेजी तेजी अभी डियो है पर उसके पहले निप्टी में चारेक सू कॉइंट का थोड़ा सा क्राक दिखता है किन तो जिस तरीकी से 17,900 की लेवल थोड़ी हुई थी यह थोड़ा शॉर्ट कवरिंग वाली चीज़े हो रही है यहां पर एंड मुझे लगता है कि उपरी लेवल पर वापिस प्रेशर बढ़ना शुरू होगा मार्केट में और यह चीज़े होगी पंका जीका कि उपरी लेवल से किस तरीके से बजार को देखना है यह बैंक निफ्टी के इस तरीके रहिसा और क्या लूज देखना है सार मुझा निफे रिट्रेस्वें निफिश्मेंट का वेल्यू दीखा रहा है सर और आगर मों तो आदी घंटे के चार्ट के उपर दे मेरा सुबह से कॉल दिया हुआ है बैंक निफ्टी का ऑप्शन का 42,200 के लिए ट्रेड करने के लिए बोला हुआ था 270 रुपए के करीब करीब 322 रुपए के आसपस अभी चल रहा है बैंक निफ्टी इंट्राडेक के अंदर मैं बुलिश हूँ एक जो सुबह में जो स्पाइक दिया उसके बाद में जो थोड़ा नीचे आया मार्केट वो एक सित्व एक प्रॉफित बुकिंग था बट ओपन इंट्रेस भी काफी अच्छा है और जो दायरा है सर 42,200 से लेकर 42 का मैं फ्यूचर की बात कर रहा हूं सर यहां पर आपके पास में स्पॉर्स के रेट लगे हुए रहते हैं तो यह रेंज में मार्केट रहेगा जब भी 42,500 का डिसिसिवली यह रेंज तोड़ देगा मुझे लगता है कि बैंक निफ्टी विल रण अच्छा खासा भागे ग सर ज्यादा लेडर्शिप तो बैंक निफ्टी से ही आनी है